हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel CLYDKNITS। आज हम बनाना सीखेंगे बहुत ही आसान सा knitting border जो कि आप किसी भी प्रोजेक्ट के लिए बना सकते हैं। Male, female, boy, girl, sweater के लिए, सॉक्स के लिए, ब्लैंकेट के लिए, किसी के लिए भी बना सकते हैं। ये बॉर्डर बहुत ही आसान है, बिगिनर आसानी से फॉलो कर सकते हैं। This is just two row repeat pattern, just दो सिलाइयों का रिपीट है और ये आसानी से आप बुन सकती हैं। सबसे पहले हम सिलाई पे फंदे डाल लेंगे। सिलाई पे फंदे डालने के लिए आप कोई भी तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जो ये वाला इस्तेमाल करना चाह रहे हैं जो मैं कर रही हूँ, वो आप सर्च कर सकते हैं cast on stitches by CLYDKNITS, या डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा, नीचे होगा। Follow any method to cast on stitches. If you want to cast on this way, you can search how to cast on stitches by CLYDKNITS. We will cast on stitches multiple of three. Multiple of three stitches हमने सिलाई पे डालने हैं। अच्छा, मल्टीपल ऑफ थ्री क्या होगा? मैंने जब भी स्टिच पैटर्न की वीडियो बताई है उसमें मैंने ये सिखाया है कि मल्टीपल ऑफ थ्री, टू, फाइव, फोर ये क्या होता है। जो बिगनर है मैं उनके लिए फिर से एक्सप्लेन कर रही हूँ अभी। मल्टीपल ऑफ थ्री फंदे डालने हैं, फिर चाहे आप जितने भी डालें, जो भी प्रोजेक्ट बना रही हैं उस हिसाब से आप डालें। इवन और odd doesn't matter, just multiple of three. अब क्या होता है मल्टीपल ऑफ थ्री, Beginners देख लें प्लीज। तीन तीन के हिसाब से फंदे डालने हैं। ये तीन फंदे, फिर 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 तीन फंदे। तो मल्टीपल ऑफ थ्री आप जितने भी फंदे डालना चाहें सिलाई पे डालेंगी, जो प्रोजेक्ट आपको चाहिए होगा, जो चीज आप बना रहे हैं, जितनी विड्थ आपको चाहिए स्वेटर के लिए, ब्लैंकेट के लिए, उस इसके हिसाब से उतने फंदे डालेंगी, बट मल्टीपल ऑफ थ्री होने चाहिए। जैसे कि तीन, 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 ठीक है ना। फिर चाहे चौबीस हो या सत्ताईस हो या इक्कीस हो या कितने भी हो, लेकिन आपने मल्टीपल ऑफ थ्री डालने हैं। सिलाई पे फंदे डाल लेने के बाद रो वन, पहली सिलाई, first row after casting on stitches. अब ये फंदा जो पहला आप देख रहे हैं ये एज स्टिच है, इसको आप स्लिप करें या बुने ये आपकी मर्जी है। First stitch is edge stitch. If you want to knit it, knit it. If you want to slip it, slip it. It's totally up to you.
पहला जो है फंदा वो एक स्टिच है। अब एक फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, धागा आगे करके उल्टा बुन लें, उल्टा फंदा ऐसे कहते हैं। Knit मतलब सीधा फंदा, पर्ल मतलब उल्टा फंदा, तो पर्ल दिस वन मतलब उल्टा फंदा बुने इसको, उल्टा फंदा। एक एज स्टिच है, स्लिप करें या सीधा बुने आपकी मर्जी। मैंने सीधा बुन लिया है ताकि बिगिनर कंफ्यूज ना हो। फिर धागा पीछे, अब इन दो फंदों को मैं सीधा बुनूंगी बट थ्रू बैक लूप। अब ये क्या होता है, कैसे होता है, मैं अभी करके दिखाऊंगी बिगनर्स के लिए। प्लीज सब्र से देखिएगा, जिनको वीडियो स्लो लगे वो आगे कर लें। थ्रू बैक लूप मतलब वैसे हम सीधा फंदा इस तरह बुनते हैं ना, mostly we knit this like this, but in here यहां पे हमने थ्रू बैक लूप बुनना है, मतलब इस तरफ से थ्रू बैक लूप। अब इस तरह धागा नहीं घुमाना, इस तरह धागा घुमाना है और इसको बुन लेना है। मैं फिर से करके दिखाऊंगी। फिर से ये वाला फंदा, इसको हम सीधा बुनेंगे but through back loop. T B L means through back loop. फिर से हम इसको धागा इस तरह से घुमाएं। मोस्टली हम इस तरह करते हैं ना, इस तरह नहीं करेंगे, इस तरह से लाइक दिस, और इसको बुन लेंगे। Now keep repeating this purl one knit two, purl one knit two through back loop to the last two stitches. चाहे फिर जितने भी फंदे आपके पास हो, आपने बस यही रिपीट करते जाना है। एक फंदा सी उल्टा, दो सीधे, एक फंदा उल्टा, दो सीधे, एक फंदा उल्टा, दो सीधे, आखिरी दो फंदों तक। मैं स्किप नहीं करूंगी, मैं दिखाऊंगी बिगनर के लिए। जो समझ के हैं वो आगे जाएं, चले बुन लें। धागा आगे करके फिर से purl one, I am repeating this for beginners. एक फंदा उल्टा बुना, purl one, now yarn back, धागा पीछे, now knit these two stitches through back loop. ये है बैक लूप, ये है front loop. So back loop, back loop से ये देखें इस तरह से, फिर से थ्रू बैक लूप, ये देखें इस तरह से, सही है। फिर से धागा आगे, एक फंदा उल्टा, purl one and knit two stitches through back loop. ये देखें through back loop, again through back loop, फिर से पर्ल वन, एक फंदा उल्टा, दो stitches बुनने हैं, दो फंदे पर through back loop इस तरह से, ये पीछे वाले लूप से, ये देखिए इस तरह से धागा लपेट के और इस तरह से फिर से धागा आगे, एक फंदा उल्टा और दो सीधे, ये इस तरह से, ये इस तरह से। होप सो Beginners की इससे हेल्प हो रही हो, क्योंकि मुझे कमेंट आते हैं लोगों को, कुछ कुछ लोग जो बिगिनर हैं उनको वीडियो जो है वो फास्ट नहीं चाहिए होती है और जो बिगिनर नहीं है वो कहते हैं आप बहुत स्लो जा रही हैं। तो प्लीज़ Beginners के लिए सब्र कर लिया करें, कोई चीज़ ना समझ स्लो लग रही है तो आप आगे चले जाएं। Purl 1 knit 2, again purl 1 knit 2. I'm doing this slowly and not skipping anything, just for beginners. If you are not beginner, you can just skip. Now purl 1 knit 2, purl 1 knit 2, purl 1 knit 2 to the last 2 stitches. Now purl this one and knit this one. हमने एक उल्टा दो सीधे, एक उल्टा दो सीधे, जितने भी फंदे आपने सिलाई पे डाले हों प्रोजेक्ट के हिसाब से उस तरह बुन लें, एक सीधा दो उल्टे करके। फिर आखिर में जो दो फंदे बचेंगे उसमें से एक उल्टा और एक सीधा, purl 1 and knit 1. Row 1 completed. Now row 2, दूसरी सिलाई, पर्ल 1, एक फंदा उल्टा। अब knit 1, knit 1 कैसे करेंगे? सेम उसी तरह से ही एक फंदा सीधा बुनेंगे but through back loop, purl 8 stitch, then knit 1 through back loop, धागा आगे, yarn forward, now purl these 2 stitches. ये दो फंदे जो उल्टे मिले हुए हैं उनको उल्टा बुन लेंगे। अभी मैं फिर से बताऊंगी क्योंकि कभी मुझे कमेंट आया था कि उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा आप कैसे कह रही हैं। तो ये देखिए, ये शेप देख रही हैं, ये आपको सीधा मिला हुआ है फंदा। तो अब इसको जो सीधा मिला हुआ है ना उसको हम सीधा बुनेंगे but through back loop design के हिसाब से, और फिर धागा आगे करके पर्ल these 2। ये शेप देख रही हैं आप, ये मतलब उल्टा मिला हुआ है फंदा हमें। अब धागा पीछे, अब ये जो सीधा मिला हुआ है जो कि रा-, राइट साइड से पर्ल है वो रॉन्ग साइड से knit है, मतलब राइट साइड से जो हमें उल्टा फंदा है हमने बुना था वो रॉन्ग साइड से हमें वैसे ही सीधा मिला हुआ है, तो हम सीधे को सीधा बुनेंगे पर उसी तरह से through back loop purl two. Now knit one purl two, knit one purl two, knit one purl two to the last two stitches. इसी तरह एक फंदा सीधा through back loop, फिर दो उल्टे, एक सीधा दो उल्टे, एक सीधा दो उल्टे, आखिरी दो फंदों तक। मैं स्किप नहीं करूंगी फॉर Beginners, Beginners के लिए I am not skipping, just to help Beginners. फिर से धागा पीछे, ये जो सीधा मिला हुआ है फंदा, ये वी का शेप, ये देखिए इस तरह से through back loop, ये इस तरह से। वो जो राइट साइड से दो फंदे बुन रहे थे ना हम through back loop, उसी तरह से बट एक फंदा। अब जो राइट साइड से हम सीधे बुन रहे थे through back loop, वो रॉन्ग साइड से हम उल्टे मिले हुए हैं, ये देखें, उनको उल्टा बुनेंगे। फिर से knit one purl two, एक फंदा उल्टा, ओ सीधा दो उल्टे, एक फंदा सीधा सीधा, knit one through back loop, purl two to the last two stitches. आखिरी दो फंदों तक आए हम, एक सीधा दो उल्टे, एक सीधा दो उल्टे, knit one purl two to the last two stitches. Now yarn back, धागा पीछे, knit one stitch through back loop and purl one. Now keep repeating these two rows for your desired length for border. अब मैंने देखिए इन्हीं को रिपीट करके ये इतना इतना बुना है, इस तरह का शेप आएगा, ये देखिए लुक इसका इस, इस तरह का होगा। तो आप इन्हीं दो सिलाइयों को रिपीट करते जाएंगे। ये बनाइएगा और तस्वीरें मेरे साथ शेयर कर सकते हैं मेरे Instagram पेज पे, CLYDKNITS के नाम से है। वीडियो को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपको सारी वीडियोस रिसीव हो जाया करें। Thank you so much for watching my video. अल्लाह हाफिज़।